इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे exercise 18A के क्वेश्चन नंबर 16 से। पिछली वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन 15 तक के सारे पढ़ लिए थे और अच्छे से समझा भी था। अब यहाँ पर क्वेश्चन 16 कह रहा था following table given the literacy rate in percentage in 40 cities, find the mean literacy rate, choose as suitable method. आपकी मर्जी, अब किसी भी मेथड से इसकी लिटरेसी रेट निकाल सकते हो, मतलब कि Mean निकालना है। चाहो तो आप डायरेक्ट से करो, एज्यूम से करो या फिर स्टेप डेविएशन से करो, ये आपकी मर्जी, ये बोल चुका है। चलो फिर करते हैं। यहाँ पर ना हमने टेबल और जो भी डेटा हमें गिवन था हमने पहले से ही लिख रखा है। अब हमें यहाँ पर Mean फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? Mean. और Mean फाइंड करने का फॉर्मूला क्या होता है? ये होता है summation of F I into X I, divide में होगा समेशन ऑफ एफ आई। अब बात आती है कि हर बार हम यही फॉर्मूला क्यों सॉल्व लगाते हैं। देखो पिछले भी क्वेश्चन को आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, तो यही फॉर्मूला ज़्यादातर लगाते हैं। ये ईजी होता है सॉल्व करना और इसमें ये जब ही लगाते हैं जब हमारे पास जो फ्रिक्वेंसी है ना ये छोटी दी जाए, 4 11 12 9 4 है ना, छोटी छोटी फ्रिक्वेंसी होती है तभी ये यूज़ करते हैं। चलो अब यहाँ पर सबसे पहले एक्स आई को फाइंड करना है। कैसे? क्लास को ऐड करो, डिवाइड बाई 2 करो, तो यहाँ पर हो जाएगा 60 100 और यहाँ पर हो जाएगा 100 का हाफ 50, ये हो जाएगा हमारे पास 70 और 5 120 और ये हो जाएगा 60। दस दस का गैप है, यहाँ पर आ जाएगा 70, ये हो गया 80, यहाँ पर आ जाएगा 90। अब इससे मल्टीप्लाई फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, दो सौ, सिक्स सिक्स ज़ीरो, यहाँ पर आएगा एट फोर ज़ीरो, एट नाइन ज़ा सेवन टू ज़ीरो, थ्री सिक्स ज़ीरो। बस हो गया काम। Sum of summation of F I into X I, मतलब इसका सम। ओके, तो ये हो गया हमारे पास चार छः दो आठ, आठ आठ सोलह, सोलह और चार हो जाएगा उन्नीस और ये हो जाएगा हमारे पास बीस और छः छब्बीस, छब्बीस सत्ताईस और टू सेवन एट ज़ीरो हो गया हमारे पास, टू सेवन एट ज़ीरो प्लस, अब तो कुछ प्लस है नहीं, इसको छोड़ दो यहीं पर। अब यहाँ पर आ जाओ, फ्रीक्वेंसी को ऐड कर लो, फ्रीक्वेंसी को ऐड कर लो या फिर टोटल क्या बताया था, कितने हमारे पास सिटी हैं, 40, इसको ऐड करोगे तो 40 ही आएगा। डायरेक्ट हमने वहाँ से उठा के यहाँ पर रख दिया, ऐड करके देख लेना 40 आएगा। चलो कर लेते हैं, ग्यारह नौ बीस, ठीक है, बीस और दस हो जाएगा हमारे पास कितना, तीस, तीस बत्तीस और आठ हो गया चालीस, हो गया काम। चलो अब फॉर्मूले में वैल्यू को पुट करो, फॉर्मूला फिर से लिख देते हैं, summation of F I into X I divide में होगा समेशन ऑफ एफ आई। यहाँ पर हमारे पास Mean, ठीक है, और Mean हमें फाइंड करना है तो इसको ऐसे ही छोड़ दो।
ये हमें कितना पड़ता है, two seven eight zero divide में है फोर ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो, फोर से करोगे फोर, कितना जाएगा हमारे पास, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, सिक्स, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर आ गया हमारे पास थर्टी एट और फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स अब पॉइंट लगेगा यहाँ पर टू, फोर फाइव जा ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर हमें जो Mean मिलेगा है ना, Mean जो मिलेगा वो मिलेगा सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव। अब ये परसेंटेज में पूछा है तो परसेंट लगा दो, बस यही हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का हमारा सोल्यूशन, है ना, कितना सिंपल। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, जो कि हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। इसमें हमसे क्या कह रहा है कि भैया एज्यूम मेथड ही यूज़ करो। डायरेक्ट देखो इसने कह दिया कि अब इसको सॉल्व करना है और Mean फाइंड करना है, और Mean फाइंड करने के लिए आपको यूज़ करना है एज्यूम मेथड। देखो जब क्वेश्चन कह दे कि एज्यूम से फाइंड करो या फिर डायरेक्ट से करो, तब उसी से करो, और अदरवाइज आपका जिससे मन हो उससे करो। आप ये कह रहा है तो इसका तुम भैया मान रखना पड़ेगा, तो एज्यूम मेथड का यूज़ करेंगे। हमने यहाँ पर ना क्वेश्चन को बिना देखे ही X I F I X I कर दिया। पहले तो हम क्या करते हैं, एज्यूम मेथड का फॉर्मूला लिख लेते हैं। चलो पहले तो फॉर्मूला लिखेंगे। ये हो जाएगा हमारे पास A plus summation of F I into हो जाएगा हमारे पास एक्स आई, डिवाइड में हो जाएगा समेशन ऑफ एफ आई। ये हो जाएगा ना summation of F I into X I नहीं होगा, summation of F I into यहाँ पर होगा डी आई होता है। क्या होगा, डी आई होगा। क्या होगा, डी आई। एक बार हम फिर से चेक कर लेते हैं। हाँ, F I into D I होता है एज्यूम में, बिल्कुल सही है। ये होता है फॉर्मूला हमारा। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, F I into D I, हमें यहाँ पर ये फाइंड करना है। तो हमें सबसे पहले एक्स आई फाइंड करना पड़ेगा, उसके बाद हमें यहाँ पर फाइंड करना पड़ेगा डी आई। देखो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ही टेबल बनते हैं, हमने हमेशा बताया। तो डी आई फाइंड करेंगे, डी आई फाइंड करने का जो फॉर्मूला होगा वो होगा एक्स आई माइनस हो जाएगा ए, ठीक है। अब ये ए कहाँ से आएगा अभी बताते हैं आपको। और यहाँ पर लास्ट में आ जाएगा हमारे पास एफ आई इंटू आ जाएगा हमारे पास डी आई, बस ये करना है। चलो सबसे पहले एक्स आई को फाइंड करते हैं। इसको डिवाइड करो, ऐड करो, डिवाइड बाई टू करो फाइव, इसको ऐड करो डिवाइड बाई टू करो तो फिफ्टीन, ठीक है। दस दस का गैप है तो यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस, यहाँ पर आ जाएगा पैंतीस, यहाँ पर आ जाएगा पैंतालीस, यहाँ पर आ जाएगा पचपन। हो गया हमारा काम। अब देखो यहाँ पर ना हमें क्या दिख रहा है, हमें यहाँ पर दिख रहा है कि ए, ए मतलब होता है एज्यूम। हमें एक नंबर किसी से भी एज्यूम करना है, मतलब एक्स आई में किसी भी एक को एज्यूम कर लेना है ए। हमने ट्वेंटी फाइव को ए एज्यूम कर लिया। हमेशा बीच वाले को कर लेते हैं अधिकतर, वैसे आप किसी को भी कर सकते हो, इसको भी कर सकते हो, इससे भी कर सकते हो, किसी को भी कर सकते हो। चलो अब हमें डी आई फाइंड करना है। डी आई कैसे करेंगे, X I minus A, X I हमारे पास फाइव है, एक्स आई माइनस ए करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी।
अब यहाँ पर फिर से एक्स आई माइनस ए करोगे तो फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टेन माइनस का। अब twenty five minus twenty five कर दोगे तो ज़ीरो। अब यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टेन, ये ट्वेंटी और ये हो गया हमारे पास थर्टी, ये आ गया, ठीक। अब F I into D I कर दो, एफ आई ये है और डी आई ये है, ट्वेल्व यहाँ पर हो जाएगा टू फोर ज़ीरो माइनस का वो भी, और यहाँ पर हो जाएगा वन एट ज़ीरो वो भी माइनस का, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो, दो सौ आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास थ्री फोर ज़ीरो, और यहाँ पर आ जाएगा थ्री टू ज़ीरो सिक्स आ जाएगा, ओह सॉरी छः एक अठारह हो जाएगा, वन एट ज़ीरो हो जाएगा, ये आ गया हमारे पास। अब हमें सम करना है, ओके। तो अगर हम लोग इसका सम करते हैं, पहले इन दोनों को कर लो, तो यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो, आठ चार बारह, कैरी वन, दो तीन चार, चार सौ अस्सी वो भी चार सौ बीस वो भी माइनस का, ठीक है। अब इन तीनों को कर लो, ज़ीरो यहाँ पर होगा आठ चार बारह, दो कैरी वन, तीन दो पाँच छः एक सात, सात सौ बीस। अब इनको सॉल्व कर लो, बीस से बीस यहाँ पर आ गया तीन सौ, वो भी प्लस का, तो ये हमें तीन सौ मिल गया। अब फ्रिक्वेंसी को ऐड कर लो, फ्रिक्वेंसी को ऐड करोगे तो यहाँ पर हमें टोटल मिल जाएगा हंड्रेड। बस इस वैल्यू को उठा के यहाँ पर पुट कर दो। ए हमारे पास ट्वेंटी फाइव था, कर लिया। Summation of F I into D I हमारे पास क्या हो जाएगा तीन सौ, और यहाँ पर हो जाएगा एफ आई, एफ आई हमारे पास कितना है सौ, ये हो गया। तो यहाँ पर आ जाएगा तीन, मतलब हो गया अट्ठाईस, यही हो जाएगा हमारे पास इसका Mean. और ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का हमारा सोल्यूशन, है ना। कितना सिंपल, समझ में तो आ रहा होगा। अगर कहीं कोई डाउट है ना तो कमेंट करके ज़रूर हमें बता दिया करो, ठीक है। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है हमारे पास, देखो अब इस क्वेश्चन में भी हमने ना पहले से ही बिना क्वेश्चन को पढ़े क्या कह रहा है, हमने टेबल बना दी, लगता है फिर से गलत हो सकता है। क्वेश्चन 18 में भी कह रहा है एज्यूम मेथड से इसको सॉल्व करो। हमने देखो पढ़ा नहीं था, बस इसको देखा, टेबल बना दी, ये गड़बड़ कर दिया। अच्छा एज्यूम मेथड से हमको सॉल्व करना है तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले फॉर्मूला लिखना पड़ेगा। एज्यूम मेथड का फॉर्मूला जो कि अभी हमने बताया है, ये होगा हमारे पास Mean इक्वल्स टू हो जाएगा A plus summation of F I into D I, और यहाँ पर हो जाएगा समेशन ऑफ एफ आई, ये होगा फॉर्मूला। तो F I into D I कब फाइंड कर पाएंगे, जब हमें डी आई पता होगा। तो डी आई निकालेंगे सबसे पहले, और डी आई निकालने का फॉर्मूला क्या होगा, एक्स आई यहाँ पर हो जाएगा माइनस ए, ठीक। फिर उसके बाद हम लोग करेंगे F I into D I, ऐसे फाइंड कर, ठीक है। अब एक्स आई फाइंड करना है, इसको ऐड करो इन दोनों को, डिवाइड बाई टू करो, दो सौ बीस और करो एक सौ दस, ये आ गया, ये हो गया दो सौ ओके साठ, दो सौ साठ और डिवाइड बाई टू एक सौ तीस, यहाँ पर एक सौ पचास, देखो बीस बीस का गैप है, है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा सत्तर, एक सौ नब्बे, हो गया हमारा काम।
अब डी आई है हमारे पास, इनमें से किसी भी एक को ना ए मान लो, किसी भी एक को हमने मान लिया है कि हमारे पास ना ये ए है, ये हमारा ए। अब एक्स आई माइनस ए करो, एक्स आई हमारे पास ये है 110 माइनस 150 करोगे तो माइनस का 40 लिख दिया, 130 माइनस 150 कर दोगे तो माइनस का 20 लिख दिया, 150 150 0, और यहाँ पर आ जाएगा 20, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास, अ, कितना 40, ये हमको मिल गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसका मल्टीप्लाई इससे 400, अ, 4 यहाँ पर आ जाएगा फिर से 400, ठीक है। अब ये हो गया हमारे पास 0, ये हो गया 0, और फिर यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक सेकंड, 20, ठीक है, 0, ठीक है, 15 30, ठीक है, और ये हो गया फाइव फोर ट्वेंटी, टू हंड्रेड, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। अब इसको देखो, ये है 300 और ये है तो 500 हो गया हमारे पास, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस का 800। अब इन दोनों को सॉल्व करोगे तो माइनस का हमें क्या मिलेगा, 300, माइनस का मिलेगा 300। ये आ गया हमारे पास sum of F I into D I. अब हमें फ्रिक्वेंसी फाइंड करनी है, फ्रिक्वेंसी को ऐड कर दो कितना आ जाएगा, ये हो गया 50, ये 60 और ये हो गया 70 80 हो गया हमारे पास। बस वैल्यू को पुट करो, ए हमारे पास कितना है 150 प्लस यहाँ पर आ जाओ, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का 300 बाई हमने कर दिया यहाँ पर 80, और ये हो गया हमारे पास 0 से 0, 8 से इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर है हमारे पास 150 प्लस माइनस माइनस, यहाँ पर आ जाएगा 3.75 और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 146 पॉइंट हमने कर दिया 25। ये हो गया हमारे पास Mean. हमें यहाँ पर Mean पता चल गया, हमें यही फाइंड करना था और यही हो गया क्वेश्चन नंबर 18 का हमारा सोल्यूशन, ठीक है। आंसर चेक करते हैं तो यहाँ पर 18 का आया है, 18 का 145 आ रहा है, है ना। तो क्या मेरा गलत है कुछ, एक मिनट, आंसर यार 145 आ रहा है और 1 आ रहा, मेरा आ रहा है 146। एक मिनट चेक कर लेते हैं सर। इसका ना क्वेश्चन का, अ, जो आपको दिया गया आंसर बुक में आंसर ये गड़बड़ दिया गया, आपका आंसर यही आएगा, करके भी देख लेना यही आएगा। अभी हमने फिर से चेक किया था यही आ रहा है, ठीक है। तो कोई दिक्कत की बात नहीं, कभी-कभी आंसर भी गलत लिखा होता है बुक में। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 19 में। अब क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है पहले तो देखना ज़रूरी है। ये कह रहा है इसको ना Mean फाइंड करके देना है और फाइंड किससे करना है, assume method, assume mean method से, ठीक है। तो सबसे पहले फॉर्मूला हमें लिखना पड़ेगा। फॉर्मूला क्या होता है, Mean इक्वल्स टू हो जाएगा ए प्लस यहाँ पर होगा summation of F I into D I upon summation of हो जाएगा एफ आई, बस यही है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले डी आई फाइंड करना पड़ेगा, कैसे, एक्स आई माइनस ए से। फिर यहाँ पर हम लोग फाइंड करेंगे F I into D I, ऐसे। अब ये एक्स आई दिख रहा है, ठीक है। अब देखो इन दोनों को ऐड करो, डिवाइड बाई टू करो टेन, इन दोनों को ऐड करो, डिवाइड बाई टू करो, कितना आ जाएगा थर्टी। अब यहाँ पर आ जाओ, अब देखो बीस बीस का गैप है तो यहाँ पर जाहिर सी बात है पचास आएगा, यहाँ पर आ जाएगा सत्तर, यहाँ पर आ जाएगा नब्बे और एक सौ दस, यही आएगा, इसके अलावा तो कुछ आएगा नहीं, है ना। चलो अब क्या करो, डी आई फाइंड करो। डी आई को फाइंड करने से पहले जो ये ए दिख रहा है ना, इस ए को एज्यूम कर लो। ए का मतलब ही एज्यूम होता है, तो यहाँ पर किसी भी एक नंबर को एज्यूम कर लो। हम लोग मान लेते हैं कि हमारे पास ये फिफ्टी है, सेवेंटी मान लो, कोई दिक्कत नहीं, किसी को भी मान लो। तो ये D I X I minus A मतलब फिफ्टी माइनस टेन करोगे तो टेन माइनस फिफ्टी करोगे तो माइनस का हमें क्या मिलेगा फोर्टी, माइनस का हमें क्या मिलेगा ट्वेंटी, और यहाँ पर हमें क्या मिलेगा ज़ीरो, यहाँ पर ट्वेंटी, यहाँ पर आएगा फोर्टी, यहाँ पर सिक्सटी। गेम ओवर हो गया इसका। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई, फोर टू ज़ा एट, लो ये हो गया हमारे पास माइनस का, और यहाँ पर हो जाएगा सेवेंटी, वो भी ज़ीरो माइनस का, ये हो गया ज़ीरो, ये हो जाएगा हमारे पास एट्टी एट मतलब एट हंड्रेड एट्टी, और ये हो गया हमारे पास ज़ीरो, फोर फोर एट ज़ा thirty two, okay three four twelve और three fifteen, one five two zero, छः त्रिक अठारह, ये हो गया हमारे पास, ठीक है, one eight six zero. Add कर लेते हैं। तो यहाँ पर इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, फोर फिफ्टी, ये आएगा वन फाइव डबल ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन फाइव डबल ज़ीरो, ठीक है, कुछ गड़बड़ है, हाँ इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पर आ गया हमारे पास ज़ीरो, देखो वन फाइव डबल ज़ीरो आ रहा ही है, और यहाँ पर वन फाइव टू ट्वेंटी है, इसको कैंसिल करो क्या बचेगा ट्वेंटी बचेगा, इसको इसमें ऐड कर दो तो यहाँ पर क्या होगा एटीन एट्टी, और इसको ऐड करो ज़ीरो एट एट ज़ा सिक्सटीन, कैरी वन, यहाँ पर आ जाएगा सेवन और यहाँ पर आ गया टू, टू सेवन सिक्स जीरो हमें यहाँ पर मिल गया। अब फ्रिक्वेंसी का सम कर देंगे, इसका सम करेंगे दो सौ बीस मिल जाएगा, बस इसमें वैल्यू उठा के पुट कर दो, हो गया आंसर। यहाँ पर आ गया पचास plus two seven six zero divide में दो सौ बीस, ज़ीरो से ज़ीरो, और इसको इससे कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फिफ्टी प्लस आ गया हमारे पास ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी फाइव, इसको सॉल्व करोगे तो सिक्सटी टू पॉइंट फिफ्टी फाइव, बस यही हो गया। और यही हो गया क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का हमारा आंसर। कितना सिंपल और इजी है ना, बस बीच के ही कुछ क्वेश्चन, पिछली वीडियो वाले ही क्वेश्चन थोड़े से बड़े थे, है ना, कैलकुलेशन बड़ी थी और कुछ भी नहीं था। इजी तो पूरी एक्सरसाइज ही है, चैप्टर ही इजी है यार, एक्सरसाइज क्या। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर।
क्वेश्चन ट्वेंटी में क्या कह रहा है कि भैया इसको आपको सॉल्व करना है स्टेप डेविएशन मेथड से सॉल्व करना है, ठीक है। स्टेप डेविएशन मेथड, इसका फॉर्मूला क्या होगा, हमें फाइंड क्या करना है, Mean फाइंड करना और स्टेप डेविएशन मेथड से फाइंड करना है। चलो करते हैं। यहाँ पर पहले फॉर्मूला लिखेंगे, फॉर्मूला हो जाएगा हमारे पास ए प्लस, यहाँ पर हो गया हमारे पास H into summation of F I U I divide में हो जाएगा समीशन ऑफ एफ आई, ये होगा, ये होगा इसका फॉर्मूला, ठीक है। चलो अब हम देख पा रहे हैं यहाँ पर एफ आई और यू आई हमें चाहिए कैसे भी करके, तो एफ आई यू आई को कैसे फाइंड करेंगे, सबसे पहले हमें फाइंड करना पड़ेगा यू आई, और यू आई फाइंड करने का तरीका होता है X I minus A divide में एच। अब ये एच क्या होता है अभी बताते हैं, इधर आ जाओ। अब यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास F I into U I. देखो एच का मतलब होता है क्लास के बीच का डिफरेंस, डिफरेंस देखो कहाँ है, जीरो से टेन, कितना आ रहा है डिफरेंस, टेन का आ रहा है। और फिर से दूसरी क्लास को चेक कर लो तो टेन माइनस ट्वेंटी कर दो दोनों को, डिफरेंस कितना आ रहा है टेन का। तो इसका मतलब क्या होगा कि जो एच हमें मिलेगा यहाँ पर टेन, मतलब क्लास का जो डिफरेंस होगा वो टेन होगा, ठीक है। एच पता चल गया। एच ए मतलब क्या होता है, एज्यूम, एज्यूम करना होगा किससे, एक्स आई में। इसको सॉल्व करो, फाइव आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टीन, और यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और यहाँ पर फिफ्टी फाइव। इनमें से किसी भी एक को एज्यूम कर लो ए, हमने ए को एज्यूम, इसको ट्वेंटी फाइव को ए एज्यूम। अब यहाँ पर X I minus A, X I minus A कितना आ जाएगा हमारे पास, ट्वेंटी आ जाएगा माइनस का, है ना। और डिवाइड बाई एच, एच हमारे पास कितना है टेन, यहाँ पर टेन से करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का टू, इसको सॉल्व करोगे माइनस वन, यहाँ पर तो ज़ीरो ही रहेगा, यहाँ पर फिर इसका उल्टा लिख दो वन आ जाएगा, है ना, और यहाँ पर आ जाएगा टू आ जाएगा। एक second, one two three four five, one two three four five, अरे यार ये करने के चक्कर में एक एक्स्ट्रा ही कर दिया हमने। कैसे देखो हमने क्या किया था, हमने देखा कि इन दोनों के बीच में गैप आ रहा है दस दस का, इंक्रीज हो रहा है दस, तो दस करते चले गए पचपन तक कर दिया, ध्यान नहीं दिया कि इसमें सिर्फ पाँच ही हैं, तीन दो पाँच। चलो खैर अब एफ आई और यू आई में आ जाओ। एफ आई ये है हमारे पास, यू आई ये है, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, माइनस का टेन, ज़ीरो एट ट्वेंटी, हो गया काम। यहाँ पर आ गया ट्वेंटी एट, और यहाँ पर आ गया हमारे पास कितना, ट्वेंटी फोर, आएगा हमारे पास सिर्फ फोर, इसका सम कर दो, ये आ गया हमारे पास दस बीस तीस, ठीक है, और यहाँ पर आ गया चालीस, और यहाँ पर आ जाएगा पचास। बस वैल्यू को उठाओ पुट कर दो। ए मतलब एज्यूम क्या किया था twenty five plus H, H कितना था टेन था, summation of F I into U I कितना आया फोर, समीशन ऑफ एफ आई कितना आया हमारे पास फिफ्टी, हो गया काम यार, दैट्स इट, गेम ओवर हो गया इसका। यहाँ पर आ गया ट्वेंटी फाइव प्लस यहाँ पर फोर बाई यहाँ पर हमने कर दिया फाइव, ठीक है, एलसीएम ले लो, five twenty five into twenty five, twenty five into five एक सौ पच्चीस, प्लस कर दिया हमने फोर, यहाँ पर आ गया one two nine divide by five, five to ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव है ना, और फोर फाइव एट ज़ा फोर्टी, ये हो गया। तो यहाँ पर आ गया हमारे पास टू फाइव पॉइंट एट। बस हमें यही सॉल्व करना था और यही हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का हमारा सोल्यूशन। आई होप आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी समझ में आ गया। कहीं भी कोई डाउट हो कमेंट करके बताओ। अब यहाँ पर जो अगले क्वेश्चन बचे ना ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी नाइन तक के सारे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो की लिंक पता है कहाँ मिलेगी? डिस्क्रिप्शन में। अच्छा यहाँ पर देखो ट्वेंटी वन में हमको क्या फाइंड करना है, Mean फाइंड करना है यूजिंग स्टेप डेविएशन। हमें यहाँ पर भी क्या फाइंड करना है, Mean फाइंड करना है स्टेप डेविएशन से। हर क्वेश्चन में कह रहा है कि भैया आपको स्टेप डेविएशन, स्टेप डेविएशन और स्टेप डेविएशन, इन्हीं से सभी से आपको Mean फाइंड करना है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अगर वीडियो अच्छी लगी कमेंट्स लाइक शेयर ज़रूर करना। टाटा बाय बाय, जय हिंद।